इस वक्त एक्स्क्लूजिफ तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं पटना से आप देखे विपक्षी बैठक के अंदर की तस्वीरें आप देखे निदीश कुमार के अवास पर ये बैठक बुलाई जा रही है और तमाम बड़े नेता जो हैं विपक्षी दल के वो यहां दिखन शुरू हो गए हैं राहुल गांधी के बगल में ठीक मलेकार जुन खड़ गे उनके बगल में निदीश कुमार थे जस्वी आदव सपाध्यक्ष अखिलेश यादव वेमके स्टालिन तमाम बड़े अध्यक शेमन सोरेन राहुल गांधी और आप इन तस्वीरों में देखे संजेर राओ, तादित्य ठाकरे और तमाम वो बड़े निता विपक्षी दलों के लगभग 18 दल के जो निता बैठक में शिर्कत कर रहे हैं वो यहाँ पर मौझूद हैं रागफ चड़ा, संजे सिंग, तमाम वो बड़े चहरे जो आज कोशिश में लगे हुए हैं कि शायद विपक्ष की एक बड़ी यूनिटी आज दिखाई जा सके, साबित की जा सके, जो आने वाले साल में मोधी का सामना कर सके आपको बैठक के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं, बैठक शुरू हो गई है, यही वो चहरे हैं जो आज देश के बड़े मुद्दों को लेकर मन्थन करेंगे सबसे बड़ा मुद्दा होगा, 2024 लोकसबा चुनाव में कैसे करें मोधी का सामना और इन में से कौन सा वो चहरा होगा, जो नेत्रित्व करेगा इस गड़वंधन का, इस विपक्षी एकता का और तमाम बड़े नेता जो हैं विपक्षी दल के वो यहां देखना शुरू हो गए हैं राहुल गांधी के बगल में ठीक मलेकार जुन खड़गे, उनके बगल में नितीश कुमार थे, जस्वी यादव, सपाध्यक्ष अखिलेश यादव, वेमके स्टालिन, तमाम बड़े अध्यक, शेमन सोरेन, राहुल गांधी और आप इन तस्वीरों में देखे, संजेर राओ, तादित्य ठाकरे, और तमाम वो बड़े निता, विपक्षी दलों के लगभग 18 दल के जो निता, बैठक में शिर्कत कर रहे हैं, वो याँ पर मौझूद हैं तमाम वो बड़े चेहरे जो आज कोशिश में लगे हुए हैं कि शायद विपक्ष की एक बड़ी यूनिटी आज दिखाई जा सके, साबित की जा सके, जो आने वाले साल में मोधी का सामना कर सके आपको बैठक के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं, बैठक शुरू हो गई है, यही वो चेहरे हैं जो आज देश के बड़े मुद्दों को लेकर मन्थन करेंगे सबसे बड़ा मुद्दा होगा, 2024 लोकसबा चुनाफ में कैसे करें मोधी का सामना और इन में से कौन सा वो चेहरा होगा, जो नेतरित्व करेगा इस गड़वंधन का, इस विपक्षी एकता का